प्यारे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के इस क्लास में। तो आज हम क्या करने वाले हैं, तो देखिएगा चैप्टर नंबर सिक्स यानी कि बीआरएस का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर सेवन हम आज के इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा लेक्चर है, ये है इस चैप्टर का लेक्चर नंबर सेवन। इसके पहले हमारे छः लेक्चर्स हो चुके हैं, तो अगर आप सभी लोगों ने पिछले वाले वीडियोज़ को नहीं देखा है तो प्ले में जाकर के जरूर उनको देख लीजिएगा, ठीक है। अब देखो ये जो हमारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर सेवन है ना, ये कहाँ पर है, तो ये है आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर टू पर, ठीक है। देखो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, कहाँ पर है, पेज नंबर 210 पर है। तो मैं यहाँ पर देखो पेज नंबर भी लिख देती हूँ 210। तो आइए सबसे पहले इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ते हैं और फिर उसके बाद हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ है, चलो देखते हैं ऊपर, इसको थोड़ा ऊपर कर दूँ। देखो on thirty first January 2018, okay, bank balance as per cash book. देखो मतलब कैश बुक के आधार पर बैंक बैलेंस कितना बता रहा है, चालीस हजार रुपये बचा बता रहा है, लेकिन जो पासबुक है ना वो कुछ और ही बैलेंस बता रहा था, ठीक है। तो ये सारे डिफरेंसेस हैं। अभी इनके बेसिस पे हमें क्या करना है, तो बीआरएस जो है वो प्रिपेयर करना है। कब का प्रिपेयर करना है, तो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2018 का, है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे स्टूडेंट, यहाँ पर ना फॉर्मेट बना लेंगे। फॉर्मेट कैसा होता है मैंने आप लोगों को बताया ही है। देखो सबसे ऊपर आप क्या लिखोगे, बैंक रिकंसिलेशन, थोड़ा मैं इसको नीचे कर दूं, देखो बैंक reconciliation statement, ठीक है। और वहां पे जो डेट दिया गया था वो डेट आप लोगों को लिखना है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर था ना, एक बार मैं देख लूँ जरा, थर्टी फर्स्ट, एक मिनट, ये जनवरी, हाँ thirty first January two thousand eighteen, okay. तो इसको मैं यहाँ से मिटा देती हूँ। देखो डेट प्रॉपरली आप लोगों को लिखना है, राइट, थर्टी फर्स्ट जनवरी। आइए लिखते हैं अभी हम लोग। और अब आप लोगों को ये जो बीआरएस है वो आसान भी लग रहा होगा क्योंकि इससे पहले हम लोग कई सारे क्वेश्चंस कर भी चुके हैं, है ना। जनवरी 2018 ये लीजिए मैंने लिख दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे आप लोग तीन कॉलम्स बनाओगे, जो पर्टिकुलर्स वाला कॉलम होगा वो बड़ा होगा, बाकी जो दोनों कॉलम्स हैं वो अमाउंट के लिए होंगे, एक प्लस वाले अमाउंट के लिए, दूसरा माइनस वाले अमाउंट के लिए, है ना। दो कॉलम्स इस प्रकार से आप लोगों को बनाने हैं। I hope so आप लोगों ने बना लिया होगा। तो चलिए अभी हम लोग एक एक करके सारे जो भी ट्रांजेक्शन्स दिए गए हैं, मतलब जो भी पॉइंट्स दिए गए हैं उनको रीड करते हैं और यहाँ पर ला करके रिकॉर्डिंग करते जाते हैं। तो देखिएगा सबसे ऊपर यहाँ पर देखो कौन सा बैलेंस दिया है, तो बैंक बैलेंस दिया गया है एज पर कैश बुक, कितना, चालीस हजार का। तो अभी इसकी रिकॉर्डिंग हम कहाँ पर करेंगे, प्लस वाले साइड में करेंगे या फिर माइनस वाले साइड में करेंगे। तो सुनो मैंने आप लोगों को बताया फेवरेबल अगर अमाउंट रहा यानी कि फेवरेबल बैलेंस अगर रहा तो फिर वो प्लस वाले में जाएगा। क्यों ऐसा, देखो फेवरेबल मतलब क्या होता है, अच्छी बात, और अनफेवरेबल मतलब बुरी बात। तो अगर कोई अच्छी बात होगी यानी कि तो पॉजिटिव थिंग है ना, अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वाले कॉलम में लिखिएगा, और अनफेवरेबल मतलब क्या, निगेटिव चीज हो गया, ठीक है। निगेटिव मतलब माइनस होता है तो उसको हम लोग माइनस वाले कॉलम में लिखेंगे। तो देखिएगा यहाँ पर क्या दिया है, बैलेंस दिया गया है ना कैश बुक के आधार पर, तो ये आपका क्या है बैलेंस, यानी कि फेवरेबल बैलेंस। और अगर ये फेवरेबल बैलेंस है तो फिर इसकी रिकॉर्डिंग कहाँ पर करेंगे हम लोग, तो हम प्लस वाले कॉलम में करेंगे। यानी आप यहाँ पर क्या लिखोगे स्टूडेंट, देखिएगा वो जो चालीस हज़ार था ना वो आप प्लस वाले कॉलम में आओगे और यहाँ पर ला करके लिख दोगे चालीस हज़ार, ठीक है। और इधर आप क्या लिखोगे, तो यहाँ पे आप लिखिएगा कि bank balance as per bank balance as per cash book, okay. हाँ, ऐसे करके आप सभी लोगों को लिखना है। कैश बुक के आधार पर दिया था ना, इसलिए यहाँ पे एज पर कैश बुक लिख दीजिएगा। थोड़ा मैं इसको और पतला करूँ क्या, काफ़ी मोटा लग रहा है ना। आओ अभी देखते हैं अगला। ये तो समझ आया ना आप लोगों को। अब देखो स्टूडेंट पहला वाला पॉइंट अच्छे से देखते जाओ, सारी चीजें समझ में आएंगी। मैं कह रही हूँ ना ये बहुत सिंपल है, बस एक बार आप अच्छे से इसको समझने की कोशिश तो करो, फिर आपको मतलब आपको ना बीआरएस का कोई भी सवाल दे दिया जाएगा, इससे हाई लेवल का भी, तो भी आप कर पाओगे, ठीक है। बहुत सिंपल है ये, बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है कि इसके पीछे का मतलब इसके पीछे आखिर हो क्या रहा है। सारे जो यहाँ पे स्टेटमेंट दिए गए ना उनको अच्छे अच्छे से पढ़ो, उनको समझो, फिर आपको ये बहुत सिंपल लगेगा। ओके, आइए एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो क्या लिखा है कि cheque issued for rupees one lakh in January 2018 but cheques of 50,000 only presented to bank for payment before before January thirty first two thousand eighteen. अब समझिएगा इसको ध्यान से, देखिए पहले यहाँ पर अच्छे से सुनो, ये आपका कैश बुक है प्यारे बच्चों, ये है आप लोगों का पासबुक। तो होता क्या है, देखो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने मतलब बिजनेसमैन ने, बिजनेसमैन जो है वो क्या मेंटेन करके रखते हैं, कैश बुक, और बैंक वाले ना पासबुक मेंटेन करके रखते हैं, इस बात का ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो देखो हमने यानी कि बिजनेसमैन ने क्या किया, एक लाख रुपए का चेक इशू किया, ठीक है। तो सुनो, जब हम चेक मतलब एक लाख रुपए का चेक इशू करेंगे तभी हम उसी टाइम पे अपना जो कैश बैलेंस है ना वो एक लाख से माइनस कर लेंगे, एक लाख से माइनस कर लेंगे कि इतना पैसा हमारे बैंक अकाउंट से जा चुका है, वो हम लोगों ने कैश बुक में इसकी रिकॉर्डिंग कर दी। लेकिन <clears throat> हुआ क्या, पहले सुनो, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, लेकिन but cheque of rupees fifty thousand only presented to bank for payment before January thirty first two thousand eighteen. यानी कि बैंक में जैसे हम लोगों ने अपने कैश बुक में तो एक लाख की रिकॉर्डिंग कर ली है कि हमारा बैलेंस एक लाख से कम हो चुका है, लेकिन जानते हो वो सामने वाले पर्सन ने क्या किया, बस पचास हजार का जो चेक था उसी को प्रेजेंट किया बैंक के सामने थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड एटीन से पहले, ठीक है। देखो यहाँ पे हम कौन से महीने का बना रहे हैं, जनवरी का बना रहे हैं, तो इसी को कंसिडर करना पड़ेगा। उसके बाद उसने फरवरी में क्या किया हमें उससे कोई मतलब नहीं है, या फिर दिसंबर में क्या किया होगा उससे भी कोई मतलब नहीं है, बस उसने क्या जनवरी में किया उसके ऊपर आप लोगों का ध्यान होना चाहिए। तो उसने ना बस पचास हजार का चेक ही बैंक में प्रेजेंट किया पेमेंट के लिए, तो जितना उसको पेमेंट किया मतलब जितना बैंक के पास प्रेजेंट करेगा जितने का चेक उतना ही तो बैंक पैसा देगी ना। तो देखो बैंक में से कितना पैसा आपका डिडक्ट हुआ है, ओनली फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ, क्योंकि उसने प्रेजेंट ही नहीं किया चेक चेक को, बस उसने पचास हजार का चेक ही प्रेजेंट किया था बैंक के पास, तो जितना चेक उसके पास गया उतना पैसा उन्होंने उसको पेमेंट कर दिया। तो जो आपका पासबुक है ना वो पचास हज़ार से नीचे गया हुआ दिखाई देगा, लेकिन कैश बुक एक लाख से। तो बताएँगे यहाँ पर डिफरेंस हमें देखने के लिए मिलेगा ना, कितने का डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा प्यारे बच्चों, बताओ जल्दी से। पचास हज़ार का डिफरेंस देखने के लिए हमें यहाँ पर मिलेगा, ठीक है। अब प्लस करें या फिर माइनस करें, तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, एज पर कैश बुक। तो यहाँ पर जो दिखा रहे, मतलब यहाँ पर जो लिखा रहता है उसी में हम चेंजेस करते हैं, है ना। आपको बताया था ना मैंने, ऊपर जो आपने लिखा है उसको मतलब उसी को पकड़ लो, उसी में आपको ऊपर नीचे जो भी करना है आपको कैश बुक में ही करना पड़ेगा, पासबुक को आपको छूना भी नहीं है। तो हमें कैश बुक में ये चेंजेस करने होंगे। कैश बुक को हमने एक लाख से नीचे लेकर के गए थे, लेकिन ये तो पचास हज़ार से ही नीचे है, मतलब पासबुक हमारा यहाँ पर है और कैश बुक हमारा यहाँ पर है। अब कैश बुक को आना है पासबुक के पास, तो ऊपर जाना पड़ेगा या फिर नीचे। देखो ये देखो कर्व कैसा बन रहा है, ऐसे ऐसे ऐसे, यानी ये तो ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर गया यानी कि प्लस करना पड़ेगा। अच्छा कितना प्लस करना पड़ेगा, तो कितने का अमाउंट डिफरेंस है बताओ जल्दी से, पचास हजार का। तो ये जो पचास हजार है ना, ये हम कहाँ पर लिखेंगे, तो ये हम लोग प्लस वाले कॉलम में लिखेंगे, क्योंकि इसे तो हमें प्लस करना पड़ेगा। ओके जी, बात समझ में आ रही है आप लोगों को। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पचास हजार और फिर यहाँ पर नंबर वन डाल करके क्या लिखोगे, जो यहाँ पे लिखा हुआ था वही लिख देना कि cheque issued but not presented for payment, है ना। आओ लिख देते हैं। वैसे पचास हज़ार का पेमेंट किया, मतलब पचास हज़ार का प्रेजेंट किया था, लेकिन फिफ्टी थाउजेंड का नहीं किया था ना, तो उसी को यहाँ पे आपको लिख करके बताना पड़ेगा कि ये पचास हज़ार किसका है। तो लिखो यहाँ पे कि cheque issued, cheque issued but not presented for payment. Okay जी, देख लीजिए, चेक तो हमने इशूड कर दिया लेकिन उसको पेमेंट के लिए प्रेजेंट नहीं किया, इसीलिए यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगा प्लस वाले कॉलम में। आ, मुझे उम्मीद है आप लोग ये बात समझ गए होंगे। आइए अभी अगला यहाँ पे पॉइंट देखते हैं, दूसरा पॉइंट देखो भाई, इसमें क्या लिखा हुआ है कि cheque sent to bank for collection rupees two lakh out of which cheque of rupees eighty thousand only credited by bank in January two thousand eighteen. अब देखो प्यारे दोस्तों होता क्या है, आप लोगों को बताती हूँ। देखिए यहाँ पर ये रहा आपका कैश बुक, ओके जी, ये रहा हमारा पासबुक। थोड़ा मैं इसको और मोटा कर दूँ, है ना, काफ़ी ज़्यादा पतला हो गया, फिर वो कैमरे में ना अच्छे से दिखता नहीं है, फिर आप लोग कंप्लेन करते हो कि हमें तो दिखाई ही नहीं दे रहा, बड़ा छोटा छोटा दिख रहा है। तो आ मैं सही करके लिखती हूँ। देखो ये हमारा कैश बुक, ये हमारा पासबुक। तो हमने क्या किया था, देखो cheque sent to bank for collection. जैसे हम लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए कि किसी कस्टमर ने हमसे सामान खरीदा, ओके, अब वो कस्टमर ने क्या किया, हमको चेक से पेमेंट किया है, कैश से पेमेंट नहीं किया। उसने क्या किया, हमको चेक से पेमेंट किया। अब वो चेक से पैसा, मतलब वो चेक क्या है, मतलब देखो वो चेक से हमें क्या करना पड़ेगा, उससे पैसा मिलेगा ना, तो ऐसे ही घर पे रखे रखे मिल जाएगा क्या, नहीं, उसको बैंक में देना पड़ेगा। जब हम बैंक में देंगे ना, फिर वो बैंक वाले क्या करेंगे, उनके अकाउंट से उस अमाउंट को आपके अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे, राइट। तो जो आप चेक बैंक को दे रहे हो वो आप किस लिए दे रहे हो, कलेक्शन के लिए, कि इतना पैसा आप क्या करना मेरे बिहाफ पे, यानी मेरे अकाउंट में कलेक्ट करके उधर जमा कर देना, राइट। तो देखो उसी को क्या कहा जाता है, cheque deposited, cheque send to bank for collection, यानी हमने बैंक को किस लिए वो चेक दिया है, कलेक्शन के लिए, राइट, है ना। तो देखो हम लोगों ने ना बैंक को कितना चेक, कितने का चेक दिया था कलेक्शन के लिए, तो दो लाख का चेक दिया था। तो जब हम बैंक को ये चेक देते हैं ना कि दो लाख का या फिर कितने का भी आप बैंक को जब चेक दे रहे हो कलेक्शन के लिए, तो उसी टाइम पे हमारे कैश बुक में एंट्री हो जाएगी। यानी हम क्या करेंगे, हमारे कैश बुक को दो लाख से बढ़ा लेंगे। कितने से बढ़ाएंगे प्यारे बच्चों, दो लाख से बढ़ा लेंगे। हम सोचेंगे कि जो हमारे अकाउंट का बैलेंस है ना वो दो लाख से बढ़ चुका है। अब देखो एक्चुअली में होता क्या है, मैंने आपको बताया कि ये जो पासबुक वाले हैं ना, यानी कि जो बैंक वाले हैं, जब एक्चुअल में वो ट्रांजेक्शन होगा ना तभी उसकी रिकॉर्डिंग करेंगे। अगर उन्होंने पचास हज़ार का पेमेंट किया तो उतना ही रिकॉर्ड करेंगे। अगर उनके अकाउंट से, मतलब उन्होंने उनके अकाउंट में अगर पचास हज़ार आया तो वही रिकॉर्ड करेंगे। जब तक एक्चुअल में पेमेंट या फिर पेमेंट नहीं होगा तब तक वो यहाँ पे रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। ओके, तो देखिएगा एक्चुअली में यहाँ पर क्या हुआ था, ये तो आपको समझ में आ गया कि हमने दो लाख का चेक दिया था कलेक्शन के लिए, लेकिन हुआ क्या देखो, which cheques of rupees eighty thousand only credited by bank. Credited का मतलब क्या होता है, बैंक में, हमारे बैंक में पैसे आना। तो देखो जिसमें से ना बस अस्सी हजार का ही आ, मतलब अस्सी हजार पैसा ही क्या हुआ है, जनवरी 2018 में आया है। ओके, जनवरी 2018 में बस अस्सी हजार ही पैसा आया, बाकी जो एक लाख बीस हजार है ना वो अभी तक हमें नहीं मिला है, वो मिलेगा आगे फ्यूचर में मिलेगा, बैंक की बात, बात कर रही हूँ। बस ये अस्सी हजार ही आपके अकाउंट में आया है। तो बैंक क्या करेंगे, जितना पैसा इनके अकाउंट में आया है ना उतने से इसको बढ़ा देंगे। यानी उन्होंने ये अस्सी हज़ार से पासबुक के बैलेंस को बढ़ाया है और हमने किससे बढ़ाया था, दो लाख से बढ़ा दिया था। तो देखो यहाँ पर, यहाँ तक देखो, यहाँ तक मान लो ये अस्सी हज़ार है, ठीक है, तो अस्सी हज़ार से अस्सी हज़ार ये तो यहाँ पे कट हो गया, मतलब ये तो बैलेंस हो जाएगा, लेकिन एक्स्ट्रा अमाउंट क्या बच रहा है जो हमने इसमें रिकॉर्ड कर दिया था, बोलना ज़रा, पहले ये दो लाख का था, दो लाख में से अस्सी हज़ार को माइनस कर दो, कितना आएगा, एक लाख बीस हज़ार। मतलब जो हमारा कैश अकाउंट है ना वो अभी भी एक लाख बीस हज़ार से ऊपर उठा हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन पासबुक का बैलेंस तो इतना ही रहेगा क्योंकि पासबुक में बस अस्सी हज़ार की ही रिकॉर्डिंग की गई है। तो देखो भाई कैश बुक आपका यहाँ पर है, पासबुक आपका यहाँ पर है। अब क्या करना होगा, हमें चेंजेस कैश बुक में करना है ना, तो कैश बुक को पासबुक के पास आना है, तो ऊपर जाना पड़ेगा या फिर नीचे, तो ऐसे आना पड़ेगा नीचे की तरफ। नीचे आया मतलब क्या करना होगा, जी बिल्कुल सही, हमें तो माइनस करना होगा। यानी कि ये जो एक लाख बीस हजार का अमाउंट है ना, इसे हम कौन से कॉलम में लिखेंगे, तो माइनस वाले कॉलम में लिखेंगे। तो यहाँ पर आइएगा और आप लोगों को लिख देना है इधर एक लाख बीस हजार, किस में लिखोगे, माइनस वाले कॉलम में लिख दोगे। बात समझ में आ रही है आप सभी लोगों को? आइए भाई अब यहाँ पर इसका जो स्टेटमेंट है वो भी हम लिख देते हैं दूसरा नंबर डाल करके।
तो ये स्टेटमेंट हमारा कैसे बनेगा देखते हैं एक बार। क्या लिखा है, cheque sent to bank for collection out of which only 80,000, ऐसे मत लिखो, हम्म, हम्म, कैसे लिखोगे मैं बताती हूँ आप लोगों को। Cheque sent to bank for collection is, uh, not credited in our account, मतलब अपने मन से बना करके सोचो क्या लिख सकते हो। लाओ मैं भी लिखती हूँ थोड़ा, रुक। तो देखिए सेकंड नंबर डाल करके मैं लिखती हूँ, क्या लिख सकते हैं हम लोग, ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना कि चेक डिपॉजिटेड, यानी कि हमने चेक डिपॉजिट कर दिया लेकिन बैंक वाले ने उसको कलेक्ट नहीं किया, ये लिख सकते हैं ना। आइए फिर हम इधर लिख देते हैं, क्या लिखेंगे कि चेक डिपॉजिटेड, हमने चेक तो डिपॉजिट कर दिया but not collected by bank, right, समझा ना। हमने डिपॉजिट कर दिया था लेकिन बैंक वाले ने इतने का चेक कलेक्ट नहीं किया, इसीलिए ये वाला अमाउंट हमने माइनस वाले कॉलम में लिखा है। ओके, आओ यहाँ पे अगला जो पॉइंट है वो हम देखते हैं। तो पॉइंट नंबर 3, इसमें क्या लिखा है कि following entries were shown in passbook in January 2018 but no corresponding entries were made in cash book. यानी कि यहाँ पर ये जो सारी एंट्रीज दी गई है ना, देखो इसका रिकॉर्डिंग हमारे किसमें हुआ है, पासबुक में तो हुआ है लेकिन कैश बुक में ये शो नहीं कर रहा है। मतलब यहाँ पे जो भी आपको ट्रांजेक्शन दिखाई दे रहे हैं इन सब की रिकॉर्डिंग आपको पासबुक में मिलेगी पर कैश बुक में नहीं मिलेगी। तो आइए देखते हैं एक एक करके कि इसमें क्या क्या दिया हुआ है। तो सबसे पहला, payment of rupees 6400 by bank for electricity bill by ECS, यानी कि हम लोगों ने क्या किया देखिएगा, मतलब हम लोगों ने नहीं किया, जो बैंक वाले हैं, क्योंकि ये सारी एंट्रीज बस पासबुक में दिखा रही है, इसमें नहीं दिखा रही है। ओके, तो समझने का प्रयास कीजिएगा। बैंक ने क्या किया, जो इलेक्ट्रिसिटी बिल था ना वो हमारा भर दिया, कितने का भरा, 6400 रुपये का। तो अगर उसने इलेक्ट्रिसिटी बिल भरा है बैंक वाले ने तो फिर पासबुक में तो इसकी रिकॉर्डिंग दिखाई देगी, लेकिन कैशबुक में हमें कुछ भी नहीं दिखाई देगा। देखो यहाँ पर ये आपका कैशबुक है, ये आपका पासबुक है। तो बैंक ने क्या किया, 6400 रुपये हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर दिया। तो क्या होगा, जो हमारा बैंक बैलेंस है वो इतने से गिरा हुआ दिखाई देगा, लेकिन हमारा कैश बुक तो यहीं पर है। अब हमें चेंजेस किस में करने हैं, कैश बुक में करने हैं, तो कैश बुक को नीचे लाना पड़ेगा, नीचे आया यानी कि माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो 6400 रुपये है ना, ये कहाँ पर जाएगा स्टूडेंट, तो ये हमारा जाएगा माइनस वाले कॉलम में। और हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, तो तीसरा नंबर आप डाल करके लिख, लिख सकते हो कि bank paid, bank paid electricity charges which is not recorded in cash book, which is not recorded in ठीक है, जिसको हमने कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं किया। अब अगर आपने कैश बुक में उसको रिकॉर्ड नहीं किया है तो आपको माइनस वाले कॉलम में ही तो लिखना पड़ेगा, क्योंकि हमें आ, किसमें हम चेंजेस कर रहे हैं, कैश बुक में चेंजेस कर रहे हैं। तो अगर कैश बुक को पासबुक के पास आना है तो नीचे की तरफ जाना पड़ेगा, सिंपल। आओ अगला देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ये दिया है कि interest credited by bank rupees twelve thousand. पहली बात तो ये है, ये जो क्रेडिट और डेबिट है ना, प्लीज़ इसको आप अच्छे से समझ लो, वरना इसमें गलती कर सकते हो। जैसे अगर बैंक में क्रेडिट हुआ यानी कि पैसा आया और बैंक में डेबिट हुआ मतलब पैसा गया, लेकिन अगर हम कैश बुक की बात करें तो उसमें डेबिट का मतलब क्या होता है, डेबिट यानी पैसा आया और क्रेडिट यानी पैसा गया। तो ये आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। तो देखो बैंक में क्या होता क्या है, यहाँ पर ना अ, हमारे बैंक अकाउंट में इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ कितने का, बारह हज़ार रुपये का, यानी कि हमारे बैंक में पैसा आया है। तो देखो इधर देखो, ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है। थोड़ा मैं ना एक मिनट, ये कहाँ से आ रहा है, रुको, हाँ इसको ऊपर करने दो। देखो भाई, मिटो भाई, मिटो मिटो मिटो, यहाँ से मिटो तुम, हम्म। मिटा। ये देखो, ये हमारा कैश बुक है, ये हमारा पासबुक है। तो हमारे बैंक अकाउंट में ना बारह हज़ार रुपये आया है। अगर बारह हज़ार रुपये क्रेडिट होगा यानी कि जो हमारा बैंक बैलेंस है वो बारह हज़ार से बढ़ा हुआ दिखाई देगा। लेकिन ये क्या, कैश बुक तो यहीं पर है, क्योंकि कैश बुक में तो इसकी रिकॉर्डिंग की नहीं गई थी। अब बताइए हम प्लस करें या फिर माइनस करें? तो देखो कैश बुक को इसके पास जाना है, इसके पास जाना है यानी ऊपर की तरफ, ऊपर मतलब पॉजिटिव, तो यहाँ पे प्लस आएगा। कितना आएगा प्यारे बच्चों, बारह हज़ार रुपये आ जाएगा। तो यहाँ पर आप प्लस वाले कॉलम में लिख दोगे बारह हज़ार रुपये, राइट। और फिर यहाँ पर क्या लिखोगे, यहाँ पे आप ये लिख लेना चौथा नंबर डाल करके इंटरेस्ट क्रेडिटेड, क्या लिखा था, interest credited by bank, okay, interest credited by bank, bank appears in, appears in passbook only, right. ये जो इंटरेस्ट क्रेडिट हुआ है ना, ये बस पासबुक में ही शो हो रहा है, बाकी कैश बुक में नहीं हो रहा है, इसीलिए हमने इसको प्लस वाले कॉलम में लिखा है। नेक्स्ट आप देख सकते हो अगला यहाँ पर क्या दिया है, देखो इसमें लिखा हुआ है कि bank debited commission rupees one thousand and bank charges, uh, for rupees six hundred. देखो होता क्या है, ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है। तो बैंक ने क्या किया, देखिएगा डेबिट किया है। अब सुनो ध्यान से, डेबिट किया मतलब आपके अकाउंट से पैसा कटा है। डेबिट कितना, एक हज़ार रुपये, ये कमीशन था एक हज़ार रुपये, और ये छः सौ रुपये क्या था, बैंक का चार्जेस। देखो बैंक का भी चार्जेस होता है, जैसे वो आपके अकाउंट को मेंटेन कर रहे हैं, और दूसरी चीज़ क्या है कि वो आपको एस एम एस मैसेजेस वगैरह भेजते रहते हैं, तो उसका वो चार्ज भी कुछ ना कुछ काटते हैं, ठीक है। तो बैंक चार्जेस उन्होंने कितना काटा, छः सौ रुपये।
और कमीशन उन्होंने कितना लिया है, एक हज़ार रुपये, यानी कि एक हज़ार छः सौ रुपये आपके अकाउंट से जा चुके हैं। जा चुके हैं मतलब जो आपका बैलेंस है ना वो एक हज़ार छः सौ रुपये से कम दिखाई देगा। लेकिन ये क्या, कैश बुक तो यहीं पर है क्योंकि कैश बुक में रिकॉर्डिंग नहीं की गई है। अब क्या होगा, कैश बुक को यहाँ पर आना है, यानी कि नीचे की तरफ, नीचे गया मतलब माइनस, तो हम ये जो एक हज़ार छः सौ रुपये ना, इसको हम ये निगेटिव वाले कॉलम में रिकॉर्ड कर देंगे। ओके जी, फिर, फिर क्या करोगे, फिर यहाँ पे पांचवा नंबर डाल करके लिखो, क्या लिखोगे, तो आपको ऐसे लिखना पड़ेगा कि bank debited commission and bank charges, right. चलो यहाँ पे हम लिखते हैं कि bank debited commission and bank charges. Bank ने डेबिट कर लिया मतलब काट लिया है, हमारे अकाउंट से पैसे निकाल लिया है, एक तो कमीशन, दूसरा बैंक चार्जेस, जो बस इसी में दिखाई दे रहा है, पासबुक में मतलब कैश बुक में दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए हमने इसको ये प्लस वाले माइनस वाले कॉलम में लिखा है। नेक्स्ट यहाँ पर आप अगला देख सकते हो क्या लिखा है कि direct deposit made by customer rupees one thousand by N E F T to our account. अब देखो जी, जो हमारा कस्टमर है उसने क्या किया, डायरेक्टली हमारे अकाउंट में एक हज़ार रुपये का पेमेंट कर दिया। अब देखो होगा क्या, ये आपका कैश बुक है, ये आपका पासबुक है। ओके जी, अब हमारे कस्टमर ने ना एक हज़ार रुपये डायरेक्टली हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया है N E F, N E F T से, यही था ना, एन ई एफ टी, हाँ, इससे उसने प्रेस मतलब पेमेंट कर दिया है। तो देखो इसने जब पेमेंट करेगा तो एक हज़ार से हमारा बैंक बैलेंस तो ऊपर उठा हुआ दिखाई देगा, लेकिन ये क्या कैश बुक तो यहीं पर है। अब कैश बुक को इसके पास जाना है, ऊपर जाना पड़ेगा या फिर नीचे, ऊपर, ऊपर गया मतलब पॉजिटिव, तो एक हज़ार रुपये हम क्या करेंगे, ये प्लस वाले कॉलम में लिखेंगे। और फिर आप यहाँ पे छठा नंबर डाल करके क्या लिखोगे, सिक्स पॉइंट आप लिखिएगा कि बैंक नहीं, कैसे लिखा है यहाँ पे कि direct deposit made by customer, हाँ ऐसे करके आप लिख सकते हो, डायरेक्ट डिपॉजिट मेड बाय, रुको अच्छे से लिखते हैं, direct deposit made by customer, ठीक। और आगे क्या था, customer by N E F T, by, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर दूं, direct deposit made by customer by N E F T. N E F T का मतलब पता है ना, नेशनल, नेशनल नहीं, आ, कुछ तो था, मैं भूल गई क्या, <laughs> एक बार देख लेना, इसका फुल फॉर्म आप देख लेना, मुझे याद नहीं आ रहा, मैंने देखा था इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर ऐसे करके होता है, आप देख लीजिएगा एक बार। Direct deposit by customer by N E F T, राइट। जो बस अगर उसने एन ई एफ टी के थ्रू हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया है तो वो बस पासबुक में ही दिखाई देगा, बाकी कैशबुक में इसकी रिकॉर्डिंग नहीं कर पाओगे, क्योंकि अभी तक आपको पता नहीं है ना। जब आपके पास पूरा स्टेटमेंट आएगा हमारा पासबुक का, तब आपको पता चलेगा कि हाँ उस दिन इसने ये पेमेंट किया था। ओके, तो देखो यहाँ पे हमने सारी चीज़ों की एंट्री कर ली है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखो सब कुछ हमने रिकॉर्ड कर लिया, कुछ बचा तो नहीं है, एक बार देख लूँ मैं। लो देखो कुछ भी बचा हुआ नहीं है, एवरीथिंग वी हैव रिकॉर्डेड। अब हम यहाँ पे टोटल करेंगे, आइए फिर टोटल करते हैं, लेकिन उससे पहले ये जो लाइन वगैरह है ना प्रॉपरली मैं सोच रही हूँ खींच लूँ, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो रहा है, कुछ ज़्यादा ही छोटा हो जा रहा है, ये तो गड़बड़ कर रहा है, पर हम ठीक करेंगे इसको, डोंट वरी। यहाँ से एक लाइन खींचेंगे ऐसे, देखते हैं कि हमें यहाँ पे ओवरड्राफ्ट मिलता है या फिर हमें मिलता है बैलेंस। आपको क्या लगता है बताना ज़रा। हमें यहाँ पे, ओहो क्यों ऐसे करते हो, नीचे आओ, नीचे, तुम नीचे आओ, और ये वाली लाइन भी अब नीचे आएगी, तुम भी नीचे आओ, ठीक हो गया। यहाँ पर हमें टोटल लिखना पड़ेगा और इधर जो भी आएगा हमारा, अ, बैलेंस वो हम लिखेंगे। आइए अब हम टोटल करते हैं, ठीक है। इस साइड का टोटल करें, क्या ऐसे ही हो पाएगा? मुझे लगता है ये वाला साइड, ये वाला साइड ज़्यादा होगा इस बार, मतलब मुझे ऐसा लग रहा है, फिर भी एक बार देख लेते हैं। देखो एक लाख बीस हज़ार और ये छः हज़ार चार सौ, एक हज़ार छः सौ, तो कितना होगा छः हज़ार और ये एक हज़ार, सात हज़ार मतलब आठ हज़ार, एक लाख बीस हज़ार और ये आठ हज़ार, यानी कि इस साइड का टोटल आता है हमारा one lakh twenty eight thousand. Okay, फिर इस साइड का टोटल कितना आएगा चालीस हज़ार, पचास हज़ार, नब्बे हज़ार, नब्बे और ये नब्बे और ये बारह, कितना हो जाएगा एक लाख, अ, नब्बे और फिर ये बारह, एक लाख दो हज़ार, मतलब एक लाख तीन हज़ार। तो देखिएगा कौन सा वाला साइड ज़्यादा है, देखो देखो अच्छे से और बताओ। तो यहाँ पर जो हमारा माइनस वाला साइड है वो ज़्यादा है, तो जो ज़्यादा वाला अमाउंट रहता है उसे हम क्या करते हैं दोनों साइड में लिखते हैं ना, तो यहाँ पर ज़्यादा वाला अमाउंट हम लिखेंगे एक लाख अट्ठाईस हज़ार दोनों साइड में लिख देंगे one lakh twenty eight thousand, और यहाँ पर भी आ जाएगा प्यारे दोस्तों one lakh twenty eight thousand. Okay, तो बैलेंस किस में आएगा, तो ये वाला कम पड़ रहा था ना, तो चलो माइनस करके देखते हैं कि कितना आता है। जीरो जीरो जीरो, आठ में से तीन गया तो पाँच आएगा, इधर दो आएगा, यानी कि पच्चीस हज़ार यहाँ पर आ चुका है। तो पच्चीस हज़ार का अमाउंट कौन से साइड आएगा जल्दी से सोचिए और फिर मुझे बताइएगा। बोलो इस साइड या फिर इस साइड? अरे भाई जिधर कम पड़ रहा था उधर ही लिखना पड़ेगा, यानी कि जो पच्चीस हज़ार है ना वो तो यहाँ पर ये वाले साइड में आ जाएगा, यानी प्लस वाले साइड, ठीक है। अब बताओ ये हमें बैलेंस मिला है या फिर ओवरड्राफ्ट मिला है? तो मैंने आप लोगों को क्या सिखाया है कि अगर अपोजिट साइड रहा तो सेम टाइप ऑफ बैलेंस मिलेगा, और अगर डिफरेंट साइड रहा, मतलब ये अपोजिट साइड, अगर सेम साइड रहा तो फिर डिफरेंट टाइप ऑफ बैलेंस मिलेगा, मतलब उसका अपोजिट। जैसे ऊपर अगर बैलेंस है तो नीचे ओवरड्राफ्ट, ऊपर ओवरड्राफ्ट तो नीचे बैलेंस। यहाँ पर देखिएगा अपोजिट साइड है ना, ये हमने प्लस में लिखा था और ये भी प्लस में, अच्छा ये तो सेम साइड आ गया, यानी कि ये अपोजिट टाइप ऑफ बैलेंस को दिखाएगा। तो देखिएगा ऊपर वाला बैलेंस था तो नीचे वाला क्या होगा, ओवरड्राफ्ट होगा। ये था एज पर कैश बुक, ये होगा एज पर पासबुक। तो आइए मैं इधर लिख करके बता देती हूँ, यहाँ पे हम लिखेंगे ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट लिख दो या फिर ओवरड्राफ्ट चलेगा। Overdraft as per पासबुक कितना? पच्चीस हजार। और ये इस प्रकार से आप लोगों का ये भी क्वेश्चन होता है प्यारे दोस्तों कंप्लीट। देख लीजिए अच्छे से, क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर कंप्लीट हुआ और मेरे ख्याल से आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर सकते हो। ये क्वेश्चन नंबर सेवन का सॉल्यूशन था, मैं आपको एक बार अच्छे से पूरा दिखा देती हूँ। देखो देखो देखो, प्रॉपरली इसको देखो, कुछ ना समझ आए तो पूछो, ठीक, कमेंट सेक्शन में। और यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पे होता है कंप्लीट। अब इसके आगे आपके बचे हुए हैं और भी कई सवाल। क्वेश्चन नंबर एट है, नाइन है और टेन है, नाइन और ये टेन, तो ये भी बहुत सिंपल है। यहाँ तक अगर आप समझ चुके हैं तो आगे वाले क्वेश्चंस भी आपको समझ आ जाएंगे बहुत ही ईजिली। ओके, तो चिंता मत करना, एवरीथिंग हम लोग समझेंगे, बहुत अच्छे से समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सेवेंथ क्वेश्चन आपका कंप्लीट होता है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छा लगे तो लाइक भी कर सकते हो, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। ओके, तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको सारे क्वेश्चन समझ आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। कई बच्चे हैं ना जो बस देख करके ही छोड़ देते हैं, अरे बताया तो करो कि आपको आ रहा है कि नहीं, ठीक है। अगर नहीं आता रहेगा तो और इसको इम्प्रूव करेंगे और अच्छे से आपको सिखाने की कोशिश करेंगे, इसीलिए ज़रूर कमेंट सेक्शन में आपके जो भी ओपिनियन है वो बताइएगा। ओके, अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, अगला सवाल यानी कि क्वेश्चन नंबर एट को हम सॉल्व करेंगे। तब तक जितना सिखाया अच्छे से प्रैक्टिस करो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone.